Students, welcome again to learn with dritiman. Rajasthan के इतिहास और संस्कृति में चैप्टर नंबर टेन में हम लोग कर रहे हैं राजस्थान के पर्यटन स्थल। तो चलिए आज हम करने वाले हैं जालोर जिला, झालावाड़ जिला और शेखावटी क्षेत्र। इससे संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं आज उनके हम क्वेश्चन आंसर करेंगे और जल्द ही ये चैप्टर आपका कंप्लीट होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, ग्रेनाइट की नगरी किसे कहा जाता है? ग्रेनाइट की नगरी किसे कहा जाता है? जालोर को ग्रेनाइट की नगरी कहा जाता है। जालोर के कौन से सबसे प्रतापी शासक ने अलाउद्दीन खिलजी को कई बार परास्त किया? तो जालोर के शासक का नाम है कान्हड़देव, जो कि सोनगरा चौहान शासक थे, जिन्होंने अलाउद्दीन खिलजी को कई बार परास्त किया। तो पूरी स्टोरी जो है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। जालोर के शासक कान्हड़देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में जो युद्ध हुआ था जालोर को लेकर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जालोर शासक कान्हड़देव के पुत्र का क्या नाम था? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, वीरमदेव। नेक्स्ट देखना है क्वेश्चन नंबर फोर, जालोर के किले का निर्माण कब किया गया था? जालोर के किले का निर्माण कब किया गया था? आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच 336 मीटर की ऊंचाई खड़ी पहाड़ी पर जालोर के किले का निर्माण किया गया। जालोर के किले का निर्माण कब किया गया? आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच में। जालोर में अरावली रेंज में सूंधा पर्वत पर कौन सा मंदिर स्थापित किया गया है? जालोर में अरावली रेंज में सूंधा पर्वत पर कौन सा मंदिर स्थापित किया गया है? यहाँ पर चामुंडा देवी का मंदिर है, सुंधा माता का मंदिर या जिन्हें चामुंडा देवी कहते हैं। यह समुद्र तल से 1220 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद के स्थापत्य में किस राज्य के भवनों का प्रभाव दिखाई देता है? अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद के स्थापत्य में किस राज्य के भवनों का प्रभाव दिखाई देता है? यह गुजरात का प्रभाव दिखाई देता है। गुजरात के जो भवन है वहां का प्रभाव दिखाई देता है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मलिक शाह की मस्जिद किसके सम्मान में बनाई गई थी?
बगदाद के शासक मलिक शाह के सम्मान में अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाई थी मलिक शाह की मस्जिद। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, गागरोन का किला में हुआ जौहर किन दो शासकों की लड़ाई का नतीजा था? गागरोन का किला जहां जौहर हुआ था तो किन शासकों की लड़ाई का नतीजा था? यहाँ पर जालोर के शासक अचलदास खींची और होसंगा शाह के बीच में युद्ध हुआ था, जिसमें अचलदास खींची जो है वो पराजित हुए थे। यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल छह पहाड़ी किलों में से एक, जिसे जल किले का प्रतीक भी माना जाता है, कौन सा प्रसिद्ध किला है या जल दुर्ग किसे कहते हैं, जिसे यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया? तो वो जल दुर्ग है गागरोन का किला। ठीक है, याद रखना है, गागरोन का किला जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है और जो कि क्या है, एक जल दुर्ग है। गागरोन के किले का निर्माण किसने करवाया था? गागरोन के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो बीजल देव ने बारहवीं सदी में गागरोन के किले का निर्माण करवाया था। गागरोन के किले के बाहर किस प्रसिद्ध सूफी संत का मकबरा स्थित है? गागरोन के किले के बाहर किस प्रसिद्ध सूफी संत का मकबरा स्थित है? यहाँ पर संत मिट्ठे शाह की दरगाह है। सूफी संत मिट्ठे शाह की दरगाह। मुहर्रम के महीने में वार्षिक मेले का आयोजन भी किया जाता है। ठीक है, तो गागरोन के किले के बाहर में सूफी संत मिट्ठे शाह की दरगाह या मकबरा है। गागरोन का किला किन नदियों के संगम के कारण रमणीय स्थान माना जाता है? गागरोन का किला किन नदियों के संगम के कारण रमणीय स्थान माना जाता है? यह आहू और काली सिंध नदियां, इन दोनों का संगम होता है। गागरोन के किले के पास में आहू और काली सिंध नदी, इन दोनों नदियों का संगम होता है और ये दोनों चंबल की सहायक नदियां हैं। झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण कब हुआ था? झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण कब हुआ था? तो 1921 ईस्वी में झालावाड़ में स्थित भवानी नाट्यशाला का निर्माण हुआ था। झालावाड़ का जुड़वा शहर किसे कहा जाता है? झालावाड़ का जुड़वा शहर किसे कहा जाता है? झालरापाटन को झालावाड़ का जुड़वा शहर कहा जाता है। तो दोनों नाम जो हैं वो मिलते जुलते ही हैं, झालावाड़, झालरापाटन। ठीक है, तो याद रहने में आसानी रहेगी।
सिटी ऑफ वेल्स, घाटियों का शहर किसे कहा जाता है? तो देखिए, झालरापाटन को सिटी ऑफ वेल्स या घाटियों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट है, झालरापाटन में बना 17 फीट ऊँचा सूर्य मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? झालरापाटन में बना 17 फीट ऊँचा सूर्य मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? यह भगवान शिव को समर्पित है। किसे समर्पित है? यह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 17, दसवीं शताब्दी में निर्मित झालरापाटन में बना सूर्य मंदिर का शिखर किस प्रसिद्ध मंदिर के समान है? तो यह उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के समान है। तो झालरापाटन में बना जो सूर्य मंदिर है, जिसे झालावाड़ का जुड़वा शहर भी कहते हैं, किसे? झालरापाटन को। तो उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के समान जो है यहाँ पर सूर्य मंदिर का शिखर है। झालावाड़ के कोलवी गाँव में स्थित गुफाएँ व स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? झाला, झालावाड़ के कोलवी गाँव में स्थित गुफाएँ और स्तूप किस धर्म से संबंधित हैं? यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, सीकर, झुंझुनू और चूरू, इनको सम्मिलित रूप में क्षेत्रीय तौर पर क्या कहा जाता है? तो हमने अभी झालावाड़ जिले से संबंधित क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट, सीकर, झुंझुनू और चूरू को सम्मिलित रूप में क्षेत्रीय तौर पर क्या कहते हैं? सभी जानते हैं, शेखावाटी क्षेत्र, जिसमें सीकर, झुंझुनू, चूरू जो है वो है आते हैं। ताल छापर अभ्यारण्य किस जीव प्रमुख से संबंधित है? ताल छापर अभ्यारण्य किस जीव, जीव प्रमुख से संबंधित है? तो यह हिरण से संबंधित है। इसके अलावा रेगिस्तानी लोमड़ी और जंगली बिल्ली भी यहाँ मिलती है। ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? यह चूरू के सुजानगढ़ तहसील में स्थित है। ताल छापर अभ्यारण्य जो है वह कहाँ है? चूरू में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 22, प्राचीन समय में मध्य पूर्व और चीन के मध्य का व्यापारिक मार्ग में स्थित मंडावा पर किसका शासन था? तो यहाँ मंडावा पर शासन था ठाकुर नवल सिंह का। ठीक है, याद रखना है, प्राचीन समय में मध्य पूर्व और चीन के मध्य का जो प्राचीन व्यापारिक मार्ग था वहाँ पर मंडावा पर अधिकार किसका था? ठाकुर नवल सिंह का।
झुंझुनू और सीकर के मध्य स्थित नवलगढ़, जो सुंदर हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है। तो नवलगढ़ जहाँ सुंदर हवेलियाँ हैं, यहाँ पर स्थित मुख्य किला जो है किसने बनवाया? ठाकुर नवल सिंह ने ही बनवाया था, ठीक है। इन्होंने किला बनवाया, पूरा चारों तरफ नगर बसाया, जहाँ पर जो व्यापारी थे वो आकर भी रहे थे, ठीक है। तो सामान का जो आदान प्रदान इस तरीके से नगर जो है वह था, तो पर्यटकों की दृष्टि से काफी आकर्षण का केंद्र था। झुंझुनू का हवा महल किसे कहा जाता है? झुंझुनू का हवा महल किसे कहा जाता है? खेतड़ी महल को झुंझुनू का हवा महल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 25, 1770 ईस्वी में निर्मित खेतड़ी महल की बनावट की क्या विशेषता है? खेतड़ी महल की क्या विशेषता है? महल में झरोखे और खिड़की नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि खेतड़ी महल में कोई भी झरोखा नहीं है, कोई भी खिड़की नहीं और कोई भी द्वार नहीं है, ठीक है। महल में कोई भी झरोखा या द्वार नहीं है और फिर भी इसे क्या बोलते हैं? हवा महल बोलते हैं। लक्ष्मणगढ़ सीकर में स्थित श्रद्धानाथ जी का आश्रम किस संप्रदाय विशेष से संबंधित है? लक्ष्मणगढ़ सीकर में स्थित श्रद्धानाथ जी का जो आश्रम है वह किस संप्रदाय विशेष से संबंधित है? यह नाथ संप्रदाय से, नाथ संप्रदाय से संबंधित है। सूफी संत कमरुद्दीन शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? सूफी संत कमरुद्दीन शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? यह नेहरा पहाड़ की तलहटी में खेतड़ी महल के पश्चिम में स्थित है। शेखावटी में स्थित लक्ष्मणगढ़ किला की स्थापत्य की क्या विशेषता है? शेखावटी में स्थित लक्ष्मणगढ़ किला, इसके स्थापत्य की क्या विशेषता है? यह बिखरी चट्टानों के टुकड़ों को संजोकर बनाया गया था। तो लक्ष्मणगढ़ किला, इसकी विशेषता ये है कि यह बिखरी चट्टानों के टुकड़ों को संजोकर बनाया गया। शेखावटी का फतेहपुर शहर किसके द्वारा और कब स्थापित किया गया? शेखावटी का फतेहपुर शहर किसके द्वारा और कब स्थापित किया गया? यह कायम खानी नवाब फतेह मोहम्मद द्वारा 1508 ईस्वी में स्थापित किया गया। शेखावटी का जो फतेहपुर शहर है वह कायम खानी नवाब फतेह मोहम्मद द्वारा 1508 ईस्वी में स्थापित किया गया। इन्होंने 1516 में फतेहपुर के किले का निर्माण करवाया था।
सीकर की राजधानी रह चुके फतेहपुर में किले का निर्माण कब किया गया था? तो मैंने अभी बताया कि 1516 में फतेहपुर के किले का निर्माण करवाया गया था। शेखावटी की लोकप्रिय सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है? शेखावटी की लोकप्रिय सांस्कृतिक राजधानी जो है वह किसे कहा जाता है? तो फतेहपुर को ही कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, शेखावटी में स्थित फतेहपुर में दर्शनीय स्थान है। तो यहाँ फतेहपुर जो राजधानी थी वहां पर दर्शनीय स्थान देखने लायक पर्यटकों के लिए द्वारिकाधीश मंदिर, सिंघानिया हवेली, नादिन ला प्रिंस कल्चरल सेंटर और फतेहचंद की हवेली उल्लेखनीय है। तो आज हमने जालौर जिला, झालावाड़ जिला और शेखावटी क्षेत्र, इससे संबंधित प्रश्न जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट हम जो पर्यटन स्थल करेंगे वो करेंगे जोधपुर जिले के, करौली जिले के और कोटा जिले के, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जो जिले हैं ज्यादा नहीं है। उसके बाद नागौर, पाली, बीकानेर, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सिरोही, टोंक, श्री गंगानगर और उदयपुर, इतने जिले जो हैं वो आपके थोड़े बाकी हैं, लेकिन फैक्ट जो है वो ज्यादा नहीं है। तीन या चार वीडियोस जो हैं वो और बनेंगे और आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.